Welcome back दोस्तों। हंड्रेड डेज़ के communication चैलेंज में आज ये तीसरा दिन है। अगर आपने पहले दोनों वीडियोस नहीं देखे हैं तो चैनल पर प्लेलिस्ट बना हुआ है, जाकर देख सकते हैं। तो आज मैं बात करूंगा रिलेशनशिप्स के बारे में। वैसे मैं कोई रिलेशनशिप्स एक्सपर्ट नहीं हूँ और जो मैं बताने वाला हूँ ये मेरी खुद की नहीं है। मैंने आपको बताया था कि मुझे किताबें पढ़ने का बहुत शौक़ है, तो जैसे मैं किताबें पढ़ता हूँ, एक किताब मैंने पढ़ी थी the Compound Effect, उसके ऑथर डेरेन हार्डी ने उस किताब में एक relationship को निभाने का एक बहुत ही गज़ब का आइडिया दिया, जिसको मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलिए बिना कोई देरी के स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं रिलेशनशिप्स की। तो ऑथर डेरेन हार्डी एक दिन एक सेमिनार में गए थे। उस सेमिनार के जो स्पीकर हैं, उस स्पीकर ने डेरेन हार्डी से, उस स्पीकर ने सवाल किया लोगों से कि रिश्तों को निभाने का सबसे अच्छा अप्रोच क्या है। तो बहुत सारे लोगों ने कहा कि फिफ्टी फिफ्टी, किसी ने कहा फोर्टी नाइन फिफ्टी वन, किसी ने कहा सिक्सटी फोर्टी, किसी ने कहा एट्टी ट्वेंटी या फिर नाइन्टी टेन। तो अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग जवाब बताए, बट ऑथर इन सारे जवाबों से कन्विंस नहीं हुए, सॉरी स्पीकर इन जवाबों से कन्विंस नहीं हुए। तो लास्ट में स्पीकर ने अपना आंसर दिया और बताया कि रिश्तों को निभाने की सबसे अच्छी जो स्ट्रैटेजी है, जो सबसे अच्छी अप्रोच है, वो है हंड्रेड ज़ीरो। इसका मतलब क्या है कि आप किसी भी रिश्ते को निभाने के लिए अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट एफर्ट दीजिए, बट वापसी किसी भी चीज़ की उम्मीद मत रखिए। कितनी गजब बात है दोस्तों, ये बात सुनकर मेरा दिमाग ब्लो अप हो गया था कि कितनी बेहतरीन अप्रोच है रिश्तों को निभाने की। और हम लोग आजकल कैसे रिश्ते निभा रहे हैं? हम लोग, मुझे लगता है कि हम लोग आजकल रिश्ते नहीं निभा रहे हैं बल्कि दुकानदारी कर रहे हैं। कैसे? जैसे किसी दुकान में हम लोग गए, मैंने दस रुपया दिया दुकानदार को, भाई दस रुपये के बदले सामान दो। सोचिए दोस्तों, आजकल हम लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं। हमने किसी रिश्तेदार की मदद की, आपने किसी रिश्तेदार की मदद की, और हम लोग फिर उम्मीद बांधने लग जाते हैं कि भाई हमने उसकी मदद की, वो भी हमें इसके बदले कुछ देंगे। बट क्या ये सही अप्रोच है? क्या हमने उसकी मदद की और वापसी मदद की उम्मीद रखते हैं, क्या ये सही बात है? मुझे तो नहीं लगता दोस्तों। आपको क्या लगता है? आपके हिसाब से क्या है रिलेशनशिप्स को निभाने का सबसे अच्छा अप्रोच? अब ये सवाल तो मैं आप पर छोड़ता हूँ। क्या आपके हिसाब से फिफ्टी फिफ्टी है, हंड्रेड टेन है, एट्टी ट्वेंटी है, या फिर क्या है? आप अपनी राय कमेंट्स में बता सकते हैं।
और आपको ये आइडिया कैसा लगा रिलेशनशिप्स को निभाने का, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। आज के लिए इतना ही। और मेरे इस Journey को सपोर्ट करने के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।